अपने अपने बच्चों का अपना अपना नेचर होता है। कई बच्चे वो चीज़ें जल्दी करने लगते हैं तो कई बच्चे थोड़ा लेट करते हैं। हेलो माय लवली मम्मी, नमस्कार। कैसे हैं आप सब? आई होप सब लोग बहुत अच्छे से हैं। जैसे कि फ्रेंड्स, आप माँ बन गई हैं तो आपके मन में ना बच्चे को लेके बहुत सारे सवाल चलते हैं। बहुत ज़्यादा एक्साइटमेंट होता है इस चीज़ को लेके कि मेरा बच्चा कब पलटना स्टार्ट करेगा, कब बैठना स्टार्ट करेगा और कब चलना शुरू करेगा। ये चीज़ें ना हर माँ के माइंड में चलती रहती हैं। जैसे ही बच्चा थोड़ा बड़ा होता है, हर एक एक्सपेक्टेशन होने लगती है हमारे मन में। थोड़ा सा बड़ा हो पलटेगा कब, थोड़ा और बड़ा हो बैठेगा कब, थोड़ा और बड़ा हो चलेगा कब। हमें इन सारी चीज़ों का वेट ना बहुत बेसब्री से रहता है। हर पेरेंट्स के साथ सेम होता है, आपके साथ भी ये चीज़ सेम हो रही होगी। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बताने वाली हूँ कि आपका बच्चा कब पलटना स्टार्ट करेगा, कब बैठना स्टार्ट करेगा और किस महीने से आपका बच्चा मतलब कि चलना शुरू करेगा। तो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन आपको मैं दूंगी। तो ये वीडियो हर पेरेंट्स के लिए बहुत ज़्यादा हेल्पफुल है, तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें इसी तरीके के डेली हेल्पफुल वीडियो देखने के लिए। तो चलिए फिर जल्दी से स्टार्ट कर देते हैं आज का वीडियो। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले बात करते हैं कि बच्चा पलटना कब से स्टार्ट करता है। तो फ्रेंड्स, अधिकतर चार से छः महीने के बच्चे पलटना शुरू कर देते हैं। तो अगर आपका बच्चा अभी चार महीने का हो गया है और अभी तक उसने पलटना स्टार्ट नहीं किया है तो आप क्या करें कि बच्चे को टमी टाइम देना स्टार्ट कर दें। टमी टाइम देने से क्या होता है कि बच्चा जल्द से जल्द पलटना स्टार्ट कर देता है, अपनी पोजीशन चेंज करने लगता है। लेकिन टमी टाइम आपको एक सेफ तरीके से ही देना है। जब भी बच्चे को टमी टाइम दे रही हैं तो बच्चे के पास ही रहें, बच्चे को छोड़कर ना जाएं कहीं भी। और ध्यान दें, बच्चे को जैसे आपने दूध पिलाया है तो आप तुरंत बच्चे को टमी टाइम नहीं दें, मतलब तुरंत बच्चे को पेट के बल ना लिटाएं। दूध पिलाया है, थोड़ा दस पंद्रह मिनट हो जाने दीजिए, उसके बाद बच्चे को टमी टाइम दीजिए। टमी टाइम देने से बच्चे पलटना तो स्टार्ट कर ही देते हैं, जल्द से जल्द अपनी नेक को भी अच्छे से होल्ड करने लगते हैं। और बच्चों में जो गैस की दिक्कत हो जाती है, बच्चे दूध पीते टाइम एयर ले जाते हैं, उसकी दिक्कत भी बच्चे को फिर नहीं होती है, बच्चे का पेट सही रहता है। दूसरी चीज़ है, बच्चा बैठना कब स्टार्ट करता है। तो फ्रेंड, जैसे ही आपका बच्चा पाँच से नौ महीने तक का होता है, बच्चा बैठना स्टार्ट कर देता है। तो पाँच से नौ महीने का एक टाइमिंग होती है, कई बच्चे पाँच महीने, छः महीने, सात महीने, आठ महीने, नौ महीने तक भी बैठ पाते हैं। जैसे कि मैं अपने बच्चे की बात करूं तो मेरी जो बेबी गर्ल है वो नाइन मंथ से बैठना उसने स्टार्ट किया था। सेम मेरा बेबी बॉय के साथ भी हुआ था, बेबी बॉय ने भी मेरा नाइन मंथ एट मंथ के करीब बैठना स्टार्ट किया था। तो मतलब हर बच्चों में जो ये टाइमिंग है वो अलग-अलग हो सकती है, लेकिन अप्रॉक्स जो टाइमिंग होती है बच्चे के बैठने की वो पाँच से नौ महीने तक हो सकती है। जैसे कि आपका बच्चा फाइव मंथ सिक्स मंथ का हो चुका है तो आप बच्चे को बिठाने के लिए ट्राई कर सकती हैं। थोड़ा सा बच्चे को बिठाने की आप कोशिश कर सकती हैं, जैसे कि बच्चे को पहले सपोर्ट से बिठाएं, अपनी गोद में बिठाएं। आप बच्चे को पिलो के सहारे बिठाना स्टार्ट कर सकती हैं। इससे क्या होता है, बच्चा अपना बैलेंस बनाना सीखता है और धीरे धीरे बैठने लगता है। इसके बाद अब बात करें हम तीसरी चीज़ के बारे में, बच्चे का चलना। बच्चे कब से चलना स्टार्ट करते हैं? तो फ्रेंड्स, नॉर्मली जो बच्चे होते हैं वो टेन मंथ से चलना स्टार्ट कर देते हैं, लेकिन ज़रूरी नहीं कि सभी बच्चे सेम टाइम पे चलें। कई बच्चे काफ़ी लेट चलना भी स्टार्ट करते हैं। जैसे कि मेरी जो बेबी गर्ल है उसने 18 मंथ में चलना स्टार्ट किया था, मतलब वो डेढ़ साल की हो गई थी तब उसने चलना स्टार्ट किया था। और मेरे बेबी बॉय ने भी 15 मंथ से चलना स्टार्ट किया। तो बच्चे को चलने को लेकर आपको टेंशन लेने की ज़रूरत नहीं है कि मेरा बच्चा अभी नहीं चल रहा, कब चलेगा। अपने अपने बच्चों का अपना अपना नेचर होता है। कई बच्चे वो चीज़ें जल्दी करने लगते हैं तो कई बच्चे थोड़ा लेट करते हैं। तो बच्चों को अगर ये चीज़ें करने में थोड़ा लेट हो रहा है, होने दीजिए, आपको टेंशन लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। जब बच्चे का एक सही टाइम आएगा तो वो चीज़ें बच्चा फिर करने लगेगा। तो आपको उसको प्रेशर नहीं करना है, आपको भी टेंशन नहीं लेना है, बच्चा चलने लगेगा। हाँ, वो मैं समझ सकती हूँ, जो आस पड़ोस के लोग होते हैं ना, कई लोग ऐसे होते हैं जो जीने नहीं देते हैं। जैसे मेरे बच्चे दोनों थोड़ा लेट चले तो बस अभी तक नहीं चल पा रही है आपकी बेटी, क्या है, ये है, वो है, क्यों नहीं चल पा रही है, ऐसा करो वैसा, मतलब ज्ञान देना शुरू कर देते हैं। तो आपको किसी के ज्ञान में पड़ने की ज़रूरत नहीं है। जब बच्चे का एक सही टाइम आएगा तब बच्चा चलने लगेगा। बस बच्चे को जल्दी चलाने के लिए आप क्या कर सकते हैं, बच्चे को वॉकर दे सकते हैं। आपका बच्चा जैसे ही सेवन मंथ में आता है, आप बच्चे को वॉकर देना स्टार्ट कर दीजिए। वॉकर से बच्चों के पैरों को सपोर्ट मिलता है, स्टेप लेना स्टार्ट कर देता है, फिर जल्दी चलना भी स्टार्ट कर देता है। तो आप बच्चे को वॉकर दे सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी इन्फॉर्मेशन थी, आई होप आपको जान के अच्छी लगी होगी और वीडियो भी आपको पसंद आया होगा। तो लाइक करना बनता है, सब्सक्राइब करना भी बनता है, शेयर करना भी बनता है, जो महिलाएं इन चीज़ों को लेके टेंशन में आ जाती हैं। तो मिलती हूँ आप सबसे फिर अगले वीडियो में। Bye bye, thank you.